Hello friends, welcome to creating wealth. तो आज हम बात करेंगे प्राइवेट बैंक से एक स्टॉक के बारे में और देखेंगे कि ये बैंक किस तरीके से जो है परफॉर्म आगे जो है कर सकती है और आगे किस तरीके का जो है इसका एक Future रह सकता है। तो बात करें तो बैंक का नाम है Bandhan Bank. इसके स्टॉक के बारे में आज हम जो है बात करेंगे। और Bandhan Bank की अगर बात करें तो इनका जो बिजनेस पैटर्न है, हालाँकि बैंकिंग सेक्टर से रिलेटेड इनका जो है बिजनेस पैटर्न है, लेकिन उस बैंकिंग सेक्टर में इनका सबसे ज्यादा जो है फोकस जो रहता है वो रहता है एक अर्बन को छोड़ के रूरल एरिया की साइड। मतलब जो एरिया ऐसा है जहाँ पे ग्रामीण क्षेत्र जो है ज्यादा है, वहाँ पे जो है कंपनी ज्यादा से ज्यादा जो है लोगों को फायदा पहुंचाना चाहती है एक बैंकिंग के थ्रू। तो यहाँ पे अगर बात करें तो इनके पास में home loan, gold loan, loan का भी जो है बिजनेस है इनका, पर्सनल लोन भी, agri loan, two wheeler loan, car loan, हर तरीके के जो है लोन्स भी जो है कंपनी प्रोवाइड करा रही है। और जिसमें अगर बात करें बिजनेस की अगर बात करें तो एक small business, medium and large business, तो उनके लिए भी जो है कंपनी एक लोन जो है प्रोवाइड करा रही है। एनआरआई के लिए भी जो है सर्विसेज जो है कंपनी प्रोवाइड करा रही है। सारी चीजें ठीक हैं, लेकिन सबसे बड़ी बात क्या है कि जब छोटे एरिया में जब जो है ज्यादा से ज्यादा जब पैसा अगर पहुँच जाता है, वहाँ पे कोविड के समय में हुआ क्या, एक्चुअली लोगों की जिनकी जॉब्स जो है चली गई, जिन्होंने छोटा पैसा उठा रखा है बीस हजार, चालीस हजार, पचास हजार, तो वो जो है पेमेंट नहीं कर पाए। तो वहाँ पे क्या है कि एनपीए ज्यादा हो गया। एनपीए ज्यादा होने की वजह से जो है large part of NPA contributed by part paying customer. तो जो पार्ट पेइंग कस्टमर्स थे वो ज्यादा से ज्यादा जो है एनपीए में जो है चला गया मामला। तो वहाँ पे सबसे बड़ी बात जो हो गई कि वहाँ से पैसा निकलना अब थोड़ा मुश्किल हो गया। तो जो एरिया जो था कि जहाँ से जो है पैसा निकलना अब धीरे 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 करके निकलेगा, वो वहाँ पे जो पैसा जो फंस गया, जो एनपीए में जो चला गया, इस वजह से बैंक जो है परफॉर्मेंस उसकी जो है डाउन चली गई है। फोकस की अगर बात करेंगे तो सबसे ज्यादा देख सकते हैं आप यहाँ पे 36 और 37% का जो एरिया है, मतलब आप देख सकते हैं करीब करीब 70% के आसपास का जो इनका जो एक एरिया है वो है सेमी अर्बन और रूरल एरिया। तो ये सेमी अर्बन और रूरल एरिया में वही उसी तरीके के जो है एक आपको जो है क्लाइंट जो है मिलते हैं, जहाँ पे जो है लोग छोटा पैसा जो है ज्यादा लेना पसंद करते हैं। तो वो एरिया जो है कोविड की वजह से डिस्टर्ब हो गया और वो डिस्टर्ब होने की वजह से जो है बैंक का जो है पैसा फंस गया और वो पैसा फंसने से ही जो है डिस्टरबेंस ज्यादा से ज्यादा होती हुई दिखी है। एंड अगर यहाँ पे शेयर ऑफ ईईबी, ईईबी का मैं जो है आपको मतलब समझा दूँ, ईईबी जो है इमर्जिंग एंटरप्रेन्योर्स बिजनेस, मतलब जिन्होंने एक इमर्ज किया अपना बिजनेस, एक छोटा सा जो है उन्होंने जो है बिजनेस जो है लगाया, इमर्जिंग एंटरप्रेन्योर बिजनेस, वहां पे सबसे ज्यादा जो है पैसा फंसा उस ग्रुप के अंदर 57% के आसपास का। तो यहाँ पे ये टोटल एडवांस की अगर बात करें, एसेट बुक मिक्स की अगर बात करें, सबसे ज्यादा पैसा वहां पे फंसा। फिर ईईबी इंडिविजुअल में 10% फंस गया। तो ये सारा का सारा जो है एक इस तरीके से जो है लोन जो है इंक्रीज होता हुआ दिखा। तो यहाँ पे आने वाले टाइम में जिस तरीके से जो है कंपनी धीरे-धीरे करके, हालांकि इससे पहले प्री कोविड के अगर ये हिसाब किताब आप देखोगे तो बहुत ही अच्छी खासी जो है इसकी परफॉर्मेंस रही है। और यहाँ पे जो है मैं आपके सामने इसकी परफॉर्मेंस रखूं तो प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट अगर देखेंगे आप तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर की अगर परफॉर्मेंस देखेंगे तो कंपनी जो है बहुत बुरी तरीके से जो है माइनस में गई है। ईयर ऑन ईयर भी जो है कंपनी जो है परफॉर्मेंस बहुत ही जो है बुरी गई है इसकी। तो ये सारी चीजें देखते हुए स्टॉक भी जो है परफॉर्म नहीं कर पा रहा है। बात करें माइनस में है ईपीएस, हालांकि लार्ज कैप है, मार्केट कैप की अगर बात करेंगे 10 की फेस वैल्यू है। डिविडेंड की बात करेंगे, हालांकि 18 19 20 में डिविडेंड नहीं दिया, 21 में फिर से जो है डिविडेंड दिया है इसने। रेवेन्यू वैसे देखेंगे कहीं भी कोई दिक्कत आपको नहीं दिखेगी, 17 18 19 20 21 जंप देखने को मिलेगा आपको। नेट प्रॉफिट की अगर बात करेंगे 17 18 19 20 में बढ़िया जो है प्रॉफिट आता हुआ दिखा है, 21 में भी जो है प्रॉफिट आया है। एंड, uh, यहाँ पे क्वार्टर ऑन क्वार्टर की अगर बात करें तो रेवेन्यू एक मिला जुला सा जो है देखने को मिला है। प्रॉफिटेबिलिटी की बात करेंगे तो कंपनी ने जो है लॉस पोस्ट किया है, वो भी तगड़ा, माइनस के तीन हजार आठ करोड़। अब 3008 करोड़ का अगर आप हिसाब किताब लगाएं, इसमें से करीब आप 400 करोड़ के आसपास का अगर निकाल भी देते हैं तब भी करीब करीब जो है यहाँ पे अगर बात करें तो ये रह गया आपका 2600 करोड़ के आसपास का। एनुअली के हिसाब से अगर नेट प्रॉफिट के हिसाब से अगर आप मिलाओगे तो यहाँ पे 2600 करोड़ का अगर बात आएगी तो ये जो है आने वाला जो साल जो जाएगा, मुझे लगता है कंपनी जाएगी, ये बैंक जाएगी घाटे में, यहाँ से उभरना हो जाएगा मुश्किल। पहले तो 2600 करोड़ बोलाओ, जो दो, दो क्वार्टर के अंदर पहले तो 2600 करोड़ कंप्लीट कर दो, और 2600 करोड़ अगर कंप्लीट अगर हो भी जाते हैं तो तब भी यहाँ पे आएगा जीरो। अब देखने वाली बात ये होगी कि आने वाला क्वार्टर किस तरीके से जो है ये परफॉर्म करती है, घाटा बढ़ता है या घाटा कम होता है, देखने वाली बात होगी ये। क्योंकि यहाँ पे अब ये जो फैक्टर जो आया है यहाँ पे देख सकते हैं आप, पहले मार्च के बाद में जो है जून वाला क्वार्टर जो है इनका प्रॉफिटेबिलिटी जो है बढ़ती हुई दिखी।
एक एक तरीके से जो देख सकते हैं आप तीन गुना होती हुई दिखी, लेकिन उसके बाद ही ये अचानक अंधकार आ गया तीन हज़ार करोड़ का। तो यहाँ पे अब ये देखना है कि आने वाला क्वार्टर जो जाएगा दिसंबर वाला, ये क्या परफॉर्म करेगा प्रॉफिट के अंदर या ये परफॉर्म करेगा लॉस में। अगर ये बेसिकली अगर लॉस के अंदर अगर जाता है, हालाँकि लॉस यहाँ से जो है कम होता है, तब भी कंपनी जो है एक ईयर ऑन ईयर की अगर बात करेंगे तो बहुत ही बुरे घाटे में जाएगी। तो यहाँ पे अगर एनुअली अगर आप देखेंगे तो यहाँ से अगर एग्जाम्पल अगर हम लें तो सबसे ज्यादा इनका जो है 2020 के अंदर जो है प्रॉफिट हुआ है 3000 करोड़ का। उसके हिसाब से अगर आप देखेंगे तो कंपनी उतना ही मुझे लगता है कि इस बार जो है उससे कहीं ऐसा ना हो कोई ज्यादा ही जो है यहाँ पे इसको एक लॉस होता हुआ दिखे। तो ये जरूर आप देख लें, अगर आप पैसा इसमें आपने लगा रखा है या आप लगाने वाले हैं या आप लगाने की सोच रहे हैं, तो ये बिल्कुल आप ध्यान में रखें और उसके हिसाब से ही जो है पैसा लगाने की सोचें, क्योंकि ये वाला जो एरिया है मार्केट इसको जो है माफ नहीं करेगी। आने वाला क्वार्टर बहुत ही सोच समझ के जो है देखना चाहिए, उस पर बिल्कुल जो है निगाहें आपको जो है बनानी चाहिए, लगानी चाहिए कि किस तरीके का जो है आने वाला क्वार्टर जो है इसका जा सकता है। प्रमोटर्स की बात करेंगे तो बंधन फाइनेंशियल होल्डिंग लिमिटेड वही जो है इन्हीं की खुद की फर्म है। और यहाँ पे अगर बात करेंगे तो एफ I I के पास में भी हालाँकि एक अच्छा खासा होल्डिंग मौजूद है, म्यूचुअल फंड भी जो है इसमें इनके पास भी जो है होल्डिंग मौजूद है। तो वैसे एक अच्छा खासा जो है डाइवर्सिफाई है। अगर मॉडल की अगर बात करें शेयर होल्डिंग पैटर्न की, तो फ्रेंड्स अगर आपकी ये वीडियो अच्छे लगे तो आप लाइक जरूर करिएगा। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लें। हमारे मेंबरशिप प्रोग्राम से अगर आपको जो है जुड़ना है तो आप टेलीग्राम चैनल के थ्रू हमसे जो है कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। मैंने आपको बता ही दिया है किस तरीके का जो है इसकी प्रॉफिटेबल, इसकी जो है लॉस में गया है इस बार ये, और ओनली जस्ट एक सिंगल क्वार्टर के अंदर। तो मुझे तो नहीं लगता कि आने वाले क्वार्टर में जो है ये प्रॉफिटेबिलिटी में जा सकता है। हालाँकि ये जरूर है कि लॉस कम हो सकता है, लेकिन लॉस में मुझे लगता है कि शायद नेक्स्ट वाला क्वार्टर भी रहने की संभावना ज्यादा लग रही है। स्टॉक भी वही चीज दिखा रहा है। तो अगर आप बात करें जनवरी 2021 से स्टॉक में आप देखेंगे गिरावट के अलावा कुछ नहीं दिख रहा। हालाँकि गिरावट बहुत कम है, लेकिन सौ रुपए के करीब करीब की जो है गिरावट आ चुकी है। अगर ये वाली कैंडल भी देखेंगे उसके हिसाब से भी, तो अगर नीचे अगर बेस अगर देखेंगे तो करीब 260 का है, लेकिन तब भी जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए। अभी पहले इसको जो है आप देखें कि किस तरीके का आने वाला क्वार्टर इसका जो है रहने वाला है। जिन्होंने अभी तक नहीं लिया है उनके लिए ये राय है कि पहले देखना चाहिए किस तरीके का क्वार्टर आता है आने वाला और किस तरीके से जो है उस पर कमेंट्री आती है मैनेजमेंट की।
उसके बाद ही जो है कोई ना कोई आपको जो है एक्शन लेना चाहिए। आने वाले दो, एक एक ही क्वार्टर नहीं, आने वाले आपको दो से तीन क्वार्टर देखने चाहिए, क्योंकि जिस तरीके से जो है बैंक एक बार जब लड़खड़ाता है या किसी का अगर बिज़नेस अगर लड़खड़ाता है, उसको भी एक संभलने में समय लगता है और जब इतना बुरा अगर लड़खड़ाता है तो उसको संभलने में और ज़्यादा समय लगता है। तो थोड़ा टाइम दें, उसको देखें, उसको समझें, उसके बाद ही जो है इन्वेस्ट करने की सोचें। अदरवाइज़ कहीं ऐसा ना हो कि यहीं के यहीं जो है ये घूमता रहे आने वाले एक एक साल तक और आपको जो है एक अपन तुम्हारे पैसे का जो है वो यहीं के वहीं जो है दर्शन कराता रहे। तो कोई पैसा ना बढ़ेगा तो उससे तो बढ़िया ये कि कहीं और लगाओ। तो यहाँ पे जो है उसी हिसाब से जो है आप एक बार सोचें। हालाँकि यहाँ पे जिस तरीके की ये जो कैंडल बन रही है, अनडिसाइडेड सी कैंडल बन रही है, बहुत ही स्मॉल कैंडल जो है बन रही है। आने वाला जो है महीना जो है जनवरी का महीना अगर वहाँ पे अगर आता है Result, मतलब आने वाला क्वार्टर डिसाइड करेगा कि स्टॉक और नीचे जाएगा या यहाँ से जो है ये संभलता हुआ नज़र आएगा। तो यहाँ पे तो हालाँकि खरीदारी बिल्कुल नहीं करनी चाहिए, थोड़ा टाइम दें, क्योंकि इस तरीके से अगर देखेंगे, इस हिसाब से चार्ट पैटर्न अगर देखेंगे तो बिल्कुल जो है स्टॉक अपने वेरी बियरिश रेंज में है। मेरे हिसाब से जो है टाइम देना चाहिए, अभी थोड़ा दूरी इससे जो है रखनी चाहिए। जिन्होंने ऑलरेडी ले रखा है या जिनको भरोसा है कि यहाँ से जो है ये जाएगा, तो उनको जो है एक स्टॉप लॉस ज़रूर इसमें जो है मेंटेन करना चाहिए। अब तो बिल्कुल मेंटेन करना चाहिए जिस तरीके से ये जा रहा है नीचे 260 का। 260 का एक स्टॉप लॉस बिल्कुल मेंटेन करना चाहिए। अगर इसको जो है ये ब्रेकआउट देख ब्रेक करेगा तो मुझे लगता है कि ये स्टॉक बिल्कुल जो है नीचे और जो है जाता हुआ दिख सकता है। तो अपना भी एनालिसिस एक बार ज़रूर कर लें, उसके बाद ही स्टॉक को बाई सेल या होल्ड करें। स्टॉक से रिलेटेड अगर कोई और भी क्वेरी है तो आप हमें कमेंट करके पूछ भी सकते हैं। Thank you.